हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बहादुर की कहानी का सारांश देखेंगे कि क्या होता है, कैसे होता है। ये जो है बोर्ड एग्जाम में पाँच नंबर का आता है और हर बार आता है। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, मोस्ट आईएमपी है, इम्पोर्टेंट। तो इसे आप अच्छे से तैयार कर लीजिए। चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जो बहादुर की कहानी है, इसका जो सारांश है ये हमें लिखना है। तो हम कैसे लिखेंगे एकदम अच्छे तरीके से, जिससे कि हमें पाँच में पूरे पाँच नंबर मिल जाए। ठीक है, सबसे पहले हम बताएंगे कि कहानी को किसने लिखा। तो देखिए, अमरकांत जी द्वारा लिखित कहानी बहादुर एक नेपाली बच्चे के प्रति परिवारजनों द्वारा किए गए अत्यधिक कटु व्यवहार की कहानी है। जो बहादुर की कहानी है, बहादुर की कहानी एक किस प्रकार की कहानी है? परिवारजनों द्वारा किए गए अत्यधिक कटु व्यवहार यानी दुर्व्यवहार की कहानी है। बहादुर कौन है? एक नेपाली बच्चा है। ठीक है, और इसके लेखक कौन है? ये अमरकांत जी हैं। कौन है? अमरकांत। इतना बात आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए बढ़ते हैं कहानी में आगे। लेखक ने स्वयं को कहानी का पात्र बताते हुए इस कहानी की रचना की है। अर्थात कहने का मतलब यह है कि कि जो ये लेखक हैं, इन्होंने कहानी का पात्र स्वयं को बनाते हुए इस कहानी को लिखा है। यानी इस कहानी में लेखक भी एक पात्र हैं इस कहानी के, यानी इस कहानी में लेखक की भी भूमिका है, इस कहानी में लेखक भी हैं। ठीक है, अब समझिए, बहादुर बारह तेरह साल का नेपाली लड़का है। बहादुर कौन है? बारह तेरह साल का एक नेपाली लड़का। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। नेपाली लड़का है बहादुर। ठीक है, जो अपनी माँ के दुर्व्यवहार से तंग आकर घर छोड़कर शहर आया है। यानी कि जो बहादुर है वो अपनी माँ के दुर्व्यवहार से तंग आकर वो घर छोड़कर शहर आ गया है। लेखक उसे अपने घर पर नौकर रख लेता है। लेखक जो है यानी कि अमरकांत जी, ये बहादुर को अपने घर पे नौकर रख लेते हैं। क्या? नौकर। लेखक की पत्नी निर्मला और उसका परिवार बहादुर के पहल के प्रति पहले तो अच्छा व्यवहार करते हैं, लेकिन धीरे धीरे कठोरता बरतने लगते हैं। देखिए, पहले जो अमरकांत जी हैं, यानी लेखक जो हैं, इनकी पत्नी और इनका परिवार बहादुर के साथ कैसा व्यवहार रखते हैं? अच्छा व्यवहार। लेकिन धीरे धीरे इनका जो व्यवहार है अच्छे से बुरा होने लगता है, अर्थात दुर्व्यवहार, यानी कि कठोरता बरतने लगते हैं, कठोरता। बढ़ते हैं आगे। वह घर का सारा काम करता है, इसके बावजूद भी उसे गाली गलौज सुनने को मिलता है। जो बहादुर है, ये घर का सारा काम, जितने भी घर में काम होते हैं एक नौकर के लिए, वो सारा काम करता है, लेकिन इसके बावजूद भी उसे गाली गलौज सुनने को मिलता है, यानी कि परिवार के लोग उसे गाली गलौज करते हैं उससे। निर्मला और उसका बेटा किशोर तो बहादुर को पीटने का बस बहाना ढूंढते रहते हैं। लेखक की पत्नी और उसका बेटा जो है किशोर, वो बहादुर को पीटने का तो बस बहाना ढूंढते रहते हैं कि कैसे पीटे बहादुर को, कैसे मारे उसे। मेहमान का पैसा खो जाने पर घर वालों ने बहादुर पर चोरी का आरोप लगाकर उसे अपमानित किया और पीटा जाता है। देखिए, मेहमान का पैसा खो जाने पर घर वालों ने बहादुर पर चोरी का आरोप लगाकर उसे अपमानित किया और पीटा जाता है। अर्थात जब मेहमान का पैसा घर में चोरी होता है तो घर वालों ने बहादुर पे आरोप लगाया कि पैसा तुम ही चुराए हो और उसे अपमानित किया और उसे पीटा, ठीक है, जिससे दुखी होकर बहादुर घर छोड़कर चला जाता है। अब कोई भी बेचारा मार खाएगा, फालतू में उसने चोरी भी नहीं की होगी और मार भी खाएगा तो, और उसका अपमान भी होगा तो घर छोड़कर जाएगा ही जाएगा। उस तरह वह घर छोड़कर चला जाता है, ठीक है। इसके बाद देखिए, अब परिवार के सभी सदस्य उसे ढूँढने ढूंढते हैं क्योंकि उसके कारण अब आराम के आदी हो चुके हैं। अब जो परिवार के सदस्य हैं जितने भी हैं, वो सब उसे ढूँढने लगते हैं, किसको? बहादुर को, क्योंकि उसके कारण सब आराम के आदी हो चुके हैं, क्योंकि वो घर का सारा काम कर देता था तो किसी को कुछ करना नहीं पड़ता था, जिससे ये सब आराम करने लगते थे और ये सारे लोग आराम के आदी हो चुके थे।
बहादुर के घर छोड़ जाने पर वे सभी पश्चाताप करते हैं और अच्छा व्यवहार करने की सोचते हैं। अब जब बहादुर घर से चला जाता है तब उनको रियलाइज़ होता है कि उन्होंने एहसास होता है कि उन्होंने बहादुर के साथ बहुत गलत किया और वो अब से अच्छा व्यवहार करने की सोचते हैं। लेकिन अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। लेकिन अब पछता के भी क्या फ़ायदा जब चिड़िया चुग गई खेत। जब बहादुर घर से चला गया उसके बाद एहसास होने का क्या मतलब। अब तो बहादुर पहले से ही घर छोड़ के जा चुका है, तो अब चाहे दुखी हो चाहे कुछ भी हो उससे क्या मतलब होगा। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। चलिए एक बार पूरी कहानी को रिवाइज कर लेते हैं, उसके बाद हम वीडियो को समाप्त करेंगे। इस वीडियो में हमने देखा कि बहादुर की कहानी जिसको अमरकांत जी ने लिखा है, इस कहानी में बहादुर एक नेपाली बच्चा होता है और उसके साथ बहुत अत्याचार होता है। ठीक है, ले, लेखक ने स्वयं को इस कहानी का पात्र बताया है और जो बहादुर है वो ज़्यादा उसकी उम्र नहीं है, बस बारह तेरह साल का एक नेपाली लड़का है जो अपने माँ के दुर्व्यवहार से तंग आकर शहर आ जाता है और शहर में जो लेखक होते हैं उसे अपने घर पे नौकर रख लेते हैं। लेकिन लेखक की पत्नी और उनका परिवार बहादुर से पहले तो बहुत अच्छा व्यवहार करते हैं, लेकिन बाद में उसके साथ कठोरता बरतने लगते हैं। वह घर पर वह घर का सारा काम करता है, उसके बावजूद भी उससे गाली गलौज करते हैं। ठीक है, और निर्मला और किशोर उसे मारने के लिए हमेशा बहाना ढूंढते रहते हैं। उसके बाद भी जब उनके घर में मेहमान का पैसा खो जाता है तो लेखक के परिवार वाले बहादुर के ऊपर चोरी का इल्ज़ाम लगाते हैं, झूठा आरोप लगाते हैं और उसे मारते हैं और अपमानित करते हैं, जिससे बहादुर घर छोड़कर चला जाता है। उसके बाद उन्हें रियलाइज़ होता है, एहसास होता है। क्यों एहसास होता है? क्योंकि बहादुर सारा काम कर देता था और ये आराम के आदी हो चुके हैं हो चुके हैं, जिससे उनको रियलाइज़ होता है कि हमने बहादुर के साथ जो किया वो बहुत गलत किया। ठीक है, लेकिन किसी ने कहा है जब अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। जब बहादुर चला ही गया तो अब पछताने से क्या फ़ायदा। तो चलिए मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।